जदयू कार्यालय पर गुरुवार को पार्टी की समीक्षात्मक बैठक हुई। बैठक में रामगढ़ विधानसभा प्रभारी डॉक्टर विनोद कुमार सिंह, राष्ट्रीय सचिव सह प्रभारी युवा जदयू उत्तर प्रदेश अशोक चौधरी शामिल थे। इस दौरान पार्टी के संगठनात्मक मुद्दों पर काफी विस्तार पूर्वक चर्चा हुई। इस दौरान आए हुए जिलाधिकारियों ने कहा कि रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र के दुर्गावती प्रखंड, रामगढ़ प्रखंड, नुआंव प्रखंड में सभी बूथों पर बूथ अध्यक्ष एवं बूथ सचिव का चयन पूरा कर लिया गया है, जो प्रदेश नेतृत्व टीम को सौंप दी जाएगी। जैसा कि 15 नवंबर को आयोजित 5 दिसंबर तक सभी बूथों पर अध्यक्ष व सचिव बनाने का लक्ष्य तय था, जो आज पूरा कर लिया गया है, जिसकी समीक्षा आए हुए चुनाव प्रभारी द्वारा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जदयू 2020 की चुनाव की तैयारी में जुट गई है एवं जदयू का एक एक कार्यकर्ता संगठन के कार्यों में मुस्तैदी के साथ लगा है। वहीं रामगढ़ के तेरह पंचायत के छियासी बूथों पर एवं दुर्गावती पंचायत के 104 बूथों पर एवं नुआंव के 10 पंचायत के उन्यासी बूथों पर अभी तक अध्यक्ष व सचिव बनाए गए हैं। प्रदेश प्रभारी ने बताया कि बूथ जीतो चुनाव जीतो के साथ पार्टी का हर एक कार्यकर्ता आगामी चुनाव को लेकर मुस्तैदी के साथ लगा हुआ है। वहीं युवा राष्ट्रीय सचिव अशोक चौधरी ने कहा कि बूथ स्तर पर पार्टी संगठन को मजबूत करना चाहती है। उन्होंने कहा कि बिहार में माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को कार्यों को जन जन तक पहुंचाना है। हमें पूरा विश्वास है कि महान जनता के द्वारा आशीर्वाद हमें जरूर मिलेगा। उन्होंने विधानसभा प्रभारी महोदय से मांग किया कि आप नेतृत्व को बताने का कार्य किए हैं। एनडीए गठबंधन में इस जिले में कम से कम दो सीट 2020 के विधानसभा में जदयू को मिले। मौके पर प्रवीण यादव, जिला प्रभारी रामगढ़ विधानसभा, राष्ट्रीय सचिव युवा जदयू सह प्रभारी उत्तर प्रदेश अशोक चौधरी, अभिषेक सिंह मौजूद रहे। CITY NEWS के लिए कैमूर से अभिषेक राज की रिपोर्ट।
पे आज हम लोग के जो प्रभारी आए हैं प्रदेश से, श्री डॉक्टर विनोद यादव जी, सीनेट के मेंबर भी हैं, वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी आरा के। इन्होंने आपको बताया कि हम लोगों ने जो लक्ष्य रखा था 15 नवंबर और 5 दिसंबर तक बूथ अध्यक्ष और बूथ सचिव का चुनाव करने का, चयन करने का, वह सारी प्रक्रियाएँ आज पूरा कर लिया गया है। समय के अंदर पाँच तारीख तक जमा करना है बिहार प्रदेश जनता दल यूनाइटेड को।
आपको ज्ञात होगा कि यह तीन गो प्रखंड है यहाँ रामगढ़ में, दुर्गावती, नुआव और रामगढ़। दो सौ छियासी बूथ है तीनों प्रखंड में और 36 पंचायत हैं। और यहाँ पूरा प्रक्रिया हम लोग दो सौ छियासी पर बूथ अध्यक्ष और बूथ सचिव का हम लोगों ने चयन किया है। दो सौ तिरासी पार्टी के समर्पित कार्यकर्ता हैं और जो बिहार में माननीय मुख्यमंत्री जी का जो विकास है उसको जन जन तक पहुंचाना हम सभी का दायित्व है। और आप लोगों ने देखा होगा कि माननीय मुख्यमंत्री जी जल जीवन हरियाली यात्रा पर भी निकले हुए हैं। अभी आप लोगों ने सवाल खड़ा किया था, यात्रा पर निकलने का उद्देश्य है माननीय मुख्यमंत्री जी का। आज जो प्रदूषण का मामला मामला है, प्रदूषण का मामला है, आप देख रहे हैं कि कितने लोग इससे जान गंवा चुके हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो आहर, पैन और पोखर पर जिन लोगों ने घर बना लिया गलती से, उन लोगों को भी पुनर्वास की व्यवस्था कर रहे हैं, उनको भी घर दे रहे हैं, उनको भी यहाँ के पदाधिकारियों को निर्देश है कि जिनको आवास नहीं है, जिनको घर नहीं है, उनको रख रहने के लिए दूसरे जगह आप बसाएँ। और जो पैन और पैन और आहार और पोखर पर जिन लोगों ने अतिक्रमण कर रखा है, उनके जीवन के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी ने खुद जीवन हरियाली यात्रा के माध्यम से निकले हुए हैं, चंपारण से उन माननीय मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं, माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी। और जब जन हाँ तो वास्तविकता में आपको जीवन भी, आप जीवन भी आगे जी सकते हैं बढ़िया से। तो यह सब काम हम लोग कर रहे हैं और हम लोग और काम कर रहे हैं। हम लोग गांव के लोगों के विकास के लिए, जहां बिजली नहीं था, माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि हम गांव के विकास के लिए काम करेंगे और माननीय मुख्यमंत्री जी ने खुद गांव में जाकर के देखा है, उन्होंने देखा है। सात निश्चय के तहत हर घर को जल से हम लोगों ने जोड़ा है, हर हर नल को हम लोगों ने जोड़ा है, कनेक्ट किया है हर घर को, और माननीय मुख्यमंत्री जी इसका मॉनिटरिंग कर रहे हैं और हर चीज़ हम लोग कर रहे हैं बिहार में। और माननीय मुख्यमंत्री जी और जो इनकी सरकार है, एनडीए की जो सरकार है बिहार में, पूरी मुस्तैदी के साथ काम कर रही है माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में। और आगे भी हम लोग जनता का जो भी समस्या होगा वो हम लोग जनता के सामने, जनता के समस्या का हम लोग निराकरण करेंगे।
जनता दल द्वारा निर्देशित कार्यक्रम के तहत पूरे बिहार में 243 विधानसभा क्षेत्रों में प्रत्येक बूथ पर बूथ और बूथ सचिव का मनोनयन 15 नवंबर से 5 दिसंबर के बीच करना था और जिसके तहत रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र का मुझे जिम्मेवारी मिला था। यहाँ के पार्टी के पदाधिकारियों के सहयोग से पार्टी के हमारे पदाधिकारी अशोक चौधरी जी, जिला के प्रभारी हैं यहाँ नवीन जी, ए, प्रवीण जी, अभिषेक जी, राम प्रवेश जी, विश्वनाथ जी जो प्रखंड के अध्यक्ष हैं, वीरेंद्र खरवार जी, इन तमाम लोगों के प्रयास से समय सीमा के अंदर रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र के दो सौ तिरासी बूथों का बूथ और बूथ बूथ अध्यक्ष एवं बूथ सचिव का मनोनयन कर लिया गया है। और इस लिस्ट को हम लोग यहाँ से पटना पार्टी कार्यालय में जमा करेंगे और आगे का जो हम लोग का कार्यक्रम होगा विधानसभा वाइज सम्मेलन होगा, यानी बिहार के दो सौ तैंतालीस विधानसभा क्षेत्रों में पार्टी कार्यकर्ताओं का विधानसभा वाइज सम्मेलन होगा और इसके बाद हम लोग का प्रशिक्षण शिविर का कार्यक्रम चलेगा। और माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी अभी जल जीवन हरियाली यात्रा पर निकले हुए हैं और यह बिहार ही नहीं, यह देश और दुनिया के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा जो माननीय मुख्यमंत्री जी जल जीवन हरियाली यात्रा पर सुबह बिहार का दौरा कर रहे हैं और पूरे बिहार में जो आहर पोखर पैन का लोगों ने अतिक्रमण कर लिया है, कुआं का लोगों ने अतिक्रमण कर लिया है, आहर पोखर पैन को अतिक्रमण मुक्त कराया जाएगा। और जलवायु परिवर्तन में जो आप देख रहे हैं कि जल स्रोत जो है नीचे जा रहा है, असमय से बारिश हो रहा है, कभी सूखा कभी बाढ़, जिसके तहत जलवायु परिवर्तन के बारे में ही माननीय मुख्यमंत्री जी हमेशा चिंतित रहते हैं, जिसके तहत उन्होंने एक नारा दिया है कि जल जीवन हरियाली, यानी जल है तो जीवन है और हरियाली, हरियाली है तो जीवन है। जल जीवन हरियाली यात्रा पर माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश जी निकले और जिसके तहत यहाँ दिसंबर में ही माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी कैमूर आने का भी कार्यक्रम मुझे स्तर से मूल्य पर नियंत्रण करने के लिए कार्रवाई कर रही है और बिस्कोमान के माध्यम से भी नेफेड के लोगों द्वारा प्याज पर नियंत्रण करने का काम किया जा रहा है ताकि आम आवाम को कोई दिक्कत नहीं हो, यानी सस्ते दर पर प्याज मुहैया कराने के लिए व्यवस्था किया जा रहा है।
आपका परिचय?
डॉक्टर विनोद कुमार सिंह प्रदेश कार्यकारिणी जदयू के सदस्य हैं और रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र के प्रभारी हैं।